हेलो फ्रेंड्स आई एम शिल्पा एंड यू वाचिंग माँ चानल सडी मेंटर शिल्पा ओके सब फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम SBI PO 2023 का नोटिफिकेशन की पूरी जानकर दिखेंगे ठीके सबसे पहले है कंड़क्टिंग बॉड़ी तो वह है SBI वैकंसी उसमे 2000 अंडर रेजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट होगा वह होगा सेवेंट ऑफ सब्टेबर 2023 से लेकर 27 सब्टेबर 2023 के तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं ठीके उसके लिए ओफिशियल वेबसाइट है www.sbi.co.ing वेबसाइट पर वह अप्लोड कर देंगे ठीक है next exam date pre-ka होगा वह होगा November 2023 में और means का exam जो होगा वह December के end में या फिर January के 1st week में 2024 के वह connect कर आए जाएगा next interview and group exercise वह होगा January February 2024 में ठीक है मतलब January के end में भी हो सकता है या फिर February के 1st week में 2024 में okay next final result जो आपका आएगा वह है ठीक है next अब हम vacancy की बात कर लेंगे उसमें category vacancy SC category के लिए है 300 vacancy ST के लिए है 150 OBC के लिए है 540 EWS के लिए 200 जनरल के लिए 810 और मतलब total vacancy है 2000 ठीक है next अब qualification के बारे में जानेंगे हम qualification जो है आपको as on 31 December 2023 इस date के हिसाब से आपको वो graduation मतलब चाहिए है अब देखते हैं उसके बारे में पूरी जानकारे देखिए graduation in any discipline मतलब आप arts commerce science medical कोई भी student हो यह form आप फिल कर सकते हैं ठीक है last semester का exam होने का है तो भी आप form फिल कर सकते हैं लेकिन उसके लिए condition भी है कि proof of having past graduation exam on और before 31 December 2023 इसका मतलब यह है कि अगर आपका final year का result अभी तक form फिल कर सकते हैं ठीक है उसके लिए कोई भी मतलब restriction नहीं है कि अगर 31 December से पहले आपका result आता है तो आप form फिल कर सकते हैं ठीक है अब देखिए calculation of percentage इसका मतलब यह है कि इसमें कोई भी percentage का criteria तो दिया नहीं है कि आप 40% है 50% 60% है आपको regression में आप form फिल कर सकते हैं ठीक है लेकिन यहाँ पर एक बात धान में रखना कि 59.99% treated as less than 60% इसका मतलब यह है कि 59.99% जो है उसको less than 60 मतलब 60 से कम के 50% है ऐसा treat किया जाएगा और 54.99% यह भी less than 55% ऐसा treat किया जाएगा ठीक है नेक्स बात कर लेते हैं एज की तो एज दिखिए 21 years से लेकर 30 years तक आप form फिल कर सकते हैं as on 1 April 2023 मतलब यह जो date दी है इसके हिसाब से आप अपनी age count कर लिजए ठीक है अगर आप 21 और 30 years की बीच में है तो आप form फिल कर सकते हैं age realization है SCST के लिए 5 years other backward student non criminal के लिए 3 years PWD SCST students के लिए 15 years PWD OBC के लिए 13 years ex-serviceman के लिए 5 years ठीक है अब देखिए number of attempts मतलब कितने chances आपको मिलेंगे SBA PU का exam देने के लिए तो general EWS के लिए 4 chances general EWS PWD students मतलब person with disabilities के लिए 7 OBC OBC PWD students उनके लिए 7 और SC normal student SC PWD मतलब person with disabilities ST और ST PWD लिए no restriction ठीक है इसका मतलब यह है कि आप इतने chances आपको मिलेंगे पूरी life में ठीक है SBA PU का exam देने के लिए अब देखिए chances counting date कोन से होगी तो 18 4 2010 इसका मतलब यह है कि 18 April 2020 2010 में जो form filling हुआ था मतलब exam हुई थी उसके बाद 10 से लेकर आपने कितने बार exam दिया है अब देखिए pre exam अगर आपने दिया था SBA PO का पहले भी अगर आप उसमें fail होगे तो वो chance count नहीं किया जाएगा ठीक है लेकिन आपने pre exam qualify कर लिया और आप मेंस में मेंस का exam आप fail भी होगे या पास होगे वो matter नहीं करता है लेकिन pre exam अगर आपने पास कर लिया तो आपका एक chance होगे ठीक है अगर आपने दूसरी बार exam दिया वह भी आपने pre qualify के लिया तो आपकी 2 chance होगे ठीक है next अब जानेंगे selection process के बार है तो selection process जो होगा वो होगा pre means interview group discussion and psychometric test ठीक है अब देख लेते हैं exam pattern exam pattern के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाए उसका link मैं दे दूँगे comment में ठीक है next उसमें दिया no sectional cutoff in pre and means मतलब इसमें कोई भी sectional cutoff नहीं रहेगा और one-fourth negative marking रहेग ठीक है phase 3 में जो है group exercise और interview यह marks ज्यादा matter करेंगे इसमें 20 marks 30 marks total 50 marks का ही test होगा और psychometric test जो है वो आपकी personality कैसे वो जानने के लिए वो contact करा जाता है ठीक है next अब salary देख लेगे basic pay होगा 41,960 enhanced salary आपको around 61,000 मिल जाएगी ठीक है final selection जो होगा मेंस मतलब maximum marks होगे मेंस पे 250 marks गुरूप discussion interview उसके होगे 50 marks और total 300 और इसका normalization marks करके होगा मेंस में 75 गुरूप exercise में 25 और total होगा 100 मेंसे जो भी marks आएगे वो आपके final selection के marks होगे और fees है general के लिए 750 और SCC के लिए no fees ठीक है so friends आपको अगर ऐसे जालेबल वीडियो चाहिए तो please subscribe to my channel and like the video thank you so much